लोकतांत्रिक देश में मत का अधिकार उस हक का नाम है जो विदायक, मंत्री और सरकार को बदल देते हैं एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और आयाज ना रहा बंदा ना बंदा नावाज यह तबाम तरह की जो कतारे आप मेरे पीछे देख रहा हैं यहां पर आप देख सकते हैं एक आम इनसान के साथ वी वी आईपी वी आईपी और तमाम तरह के लोग हैं जो अपने मत अधिक साथ उन्होंने भी यही से अपने वोट को किया है सर सबसे पहले जानना चाहेंगे किन मुद्धों पर आपने वोट किया मेरे पहली प्रायक मिक्ताव है कि और विखास इह जो बी आवशकता होगी वो पूरी कराई आई इस लगकतार आप वोटरों से मिलना है कि लोटर की वोटर के अधार पर वोट कर रहा है आपकी लगकतार बात बात हो रहा है देखी बारती जंता पार्टी की पांC साल सरकार रही और यहां बेकारी बेरुजगारी रही और बोटर जो है तो fire निगाँ उठाए बैठा था और 2022 का इंतिजार कर रहा था 2022 जैसे आई तभी तमाम बोटरों ने ये उमीद लगा रखी थी कि हम समाजवादी पार्टी की सरकार लाएंगे और राष्ट अधर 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 जी को मुख्य मंतरी बनाएंगे और उस दिन जिस दिन 2022 का भी बिलबुचा उसी दिनी भारती जन्ता पार्टी का खात्मा हो चुका था और आज ये लमई-Lambi कतारे ये इस बात का प्रमान है बता रही है कि समाजवादी पार्टी की सरकार आ रही है और यहां जन्पत मरदबाद के अंदर 6 की 6 स्टेटे समाजवादी पार्टी जीतने के काम कर रही है 27 दिहात विधान सभा सीट पर बात करें तो पहले कयास लगाया जारा तक सीधा मुकाबला भाशपा और सभा के बीच पे बीच में प्रियंका गांदी वाडरा यहां पर आई तो महुल बदलने की एक कोशिश की किस तरह का महुल है किसके बीच मुकाबला मानते हैं तो 인शाला दियात विधान सभा 27 तो हम जीट चुके बहुत भारी बहुमाश से विधात विधान सभा 27 में विधास का रहे होंगे उनको कराने का काम किया जाएगा विकास के मुद्दे पर ही हम चुनाव लड़ों लाई जो चुनाव आयोग के इसको फॉलो किया जा रहा है लेकिन जहां जहां पर मसीने खराब हो जाती है और वहां सिलो हो जाती है तो लंबी-लंबी कतारे लगती है आई डिम साफ से एक दो बार मसीन खराब हूई मैंने बात की तो तरंत बदल गई लेकिन जब तक अधिकारी से कोई बात नहीं होती है जब तक काम नहीं हो पाता है और कतारे लगी रहती हैं और सिलो जो है मस्व बहुत चल रही है तो ये थे हमारे साथ मुर्दबाद के 27 विदान सभा से प्रतियाशी हाजी नासिर साथ उनका साफ दोर पर कहना है कि मुर्दबाद में विकास के नाम पर जंता वोट करें कि हमारा परसंद फर्दीन अली के साथ मैं अब्दुल वाजिर अमरित विचार मुर्दबाद